Dharm puja path के सभी दर्शकों को जय श्री कृष्ण। मित्रों, आइए जानते हैं शनि के चमत्कारिक 5 उपाय, जो कि शनि की ढैया चल रही है या साढ़े साती चल रही है। जिन लोगों को शनि की महादशा या अंतर्दशा में अशुभ फल मिल रहे हैं, कुछ कष्ट भोगने पड़ रहे हैं, उन लोगों के लिए बहुत ही लाभकारी रहेंगे। तो कौन-कौन से 5 उपाय जानते हैं। पहला उपाय, सूर्योदय के पहले प्रति शनिवार के दिन, शनिवार के दिन सूर्योदय के पहले हर शनिवार करना, जब तक शनि की साढ़े साती चलती रहेगी या ढैया चलती रहेगी, जब तक आपको कष्ट भोगने हैं तब तक, जब तक आपको ऐसा लगता है कि मुझे शनि की तकलीफें आ रही हैं तब तक ये करना है। सूर्योदय के पहले शनिवार के दिन पीपल वृक्ष के नीचे एक लोटा जल चढ़ाएं, अगरबत्ती धूप लगाकर सरसों के तेल का दीपक जरूर लगाएं और प्रार्थना करें कि आपकी कठिनाइयाँ, आपके कष्ट दूर हो। दूसरा उपाय, सूर्योदय के पूर्व या सूर्यास्त के पश्चात, पहले सूर्योदय के पहले कर लें या सूर्यास्त होने के बाद में करें। शनि के स्तोत्र का पाठ करें, मंत्र का जप करें, एक माला या 5 माला अवश्य करें। तीसरा उपाय, काली गाय का पूजन करके गाय को काले चने के साथ में गुड़ जरूर खिलाएं। चौथा उपाय, काले कुत्ते या कौवे को तेल में तली हुई गुड़ की मीठी रोटी खिलाएं। पांचवा उपाय, भिखारी या अपाहिज कोढ़ी व्यक्ति को शनिवार के दिन काले वस्त्र, लोहे से बनी हुई दैनिक जीवन में उपयोगी कोई भी सामग्री या सामान दान में दें। मित्रों, एक प्रसिद्ध छठवां उपाय भी आपको बता देते हैं। किसी प्रसिद्ध जागृत शनि मंदिर स्थली में जाकर के शनि देव का अभिषेक कराएं तो भी शनि जनित बाधाएं, शनि से होने वाले पीड़ाएं, शनि से होने वाले कष्ट दूर होते हैं। इसलिए कहीं आपके आसपास शनि का मंदिर हो, जागृत मंदिर हो, बहुत पुराना मंदिर हो, तो वहाँ शनि का अभिषेक कराएं। मित्रों, आशा करता हूँ कि यह 5 उपाय आपको समझ में आए होंगे और इन उपायों से आप लाभ भी लेंगे। इसी आशा के साथ जय श्री कृष्ण।